चलिए तो संस्क्रीट के बारे में थोड़ा साम लोग जानकारी लेते हैं सीटेट की जो संस्क्रीट होती है वो लैंग्योज में होती है अधिकतर और टेट की जो लैंग्योज होती है वो हिंदी में होती है समझना होता है लेकिन यह बताइए आप लोग जब हिंदी वाला न नहीं अब कोई कुश्यन आ गया कोई कुश्यन आ गया भई हमको पता ही नहीं अब लिव आप क्या होगा वही गाना याद है रजी अफस गए गुंडों में कहां से आएगा जब हम थोड़ा सा समझेंगे हमको उसके बारे में नालेज होगा एक तो पहली बात ही है कि जितने लोग संस्कृत पढ़ें देखो सुपर्टिट में दस नंबर आता है अगर यहां हमने अच्छे से कर लिया तो दस एक एक नंबर मायने रखता है पास होने के लिए याद रखना इबाइड नहीं करिए अगर यहां पर आपने इंग्लिश डाला है तो संस्कृत जरूर पढ अभी और चारणस्थान ये कह है संधी ये कह है समा से कह है क्या फरक है भाई कारक अगर संस्कृत का अच्छे से आगया तो हिंदी माने जीरो हवा है एकदम खाली समझना है भाई और सीटिट कहता है कि भाईया देखिए आप लोग जो रट के या पढ़ करके जो समझ जाएगी कि मैं हूं कैसा जिस भी कांसिब्ट को आप समझ जाएंगी वो क्या कहना चाहता है आप तुरंत उसको कैस करेंगे यही होता है तो यह बताईए आप लोग कहां से स्टार्ट करें हम आप लोगों को संस्कृत बताईए वरण विचार से कि आप लोगों को अनुब यह कविन नाम नई सुनाओंगा आप लोगोंने जितने भी लोग समय तस्ट धातों करूप अलग चलता है और एक आत्मनेपद की धातो होती तीन धातों होती है समझना यह दूसला प्रियोग होता है और देखिए प। यह जो पारिश दियो से फ特षार नाम से परिदिया है है कि नहीं यहां पर एक चीज हमने लिख दिया गम गम बराबर गच उसके इसका आर्थ क्या होता है इसका मतलब क्या होता है वर्तमान काल को क्या कहते हैं संस्कृत में अंग्रेजी में क्या कहते है कि यहीं नहीं कहते हैं अब इससे सब कुछ पता हो गया हिंदी में क्या कहेंगे वर्तमान काल अंग्रेजी में प्रजेन इसमें क्या कहेंगे इसका रूप चलता है गम बराबर कच दिखिए थोड़ा सा समझेए गम यह दो यह है मूल धातु क्या है मूल धातु यह रूप रूप चलता है इसे यह हिंदी अर्थ है और यह इसको हिंदी भी क्या कहेंगे समझिएगा क्रिया के मूल रूप को क्या कहेंगे धातु कहते हैं देखिए यहीं गम से यह रूप चलता है गच्छत है गच्छत है आप लोग सुने होंगे चलता है कि नहीं गच्छत है गच्छत गच्छाम है अब देखिए इसी गम से गम से यह जो मूल है जो संस्कृत का स है पहली बात तो यह समझो कि संस्कृत संस्कृत से किसकी उत्पत्त हुई है और हिंदी शब्द की उत्पत्त किससे हुई है आए फारशी अगर उन्होंने पूछा कि हिंदी सब्द की उत्पत्त हिंदी शब्द कहां से लिया गया है तो कहां से लिया फारशी अगर उन्होंन केवल पूछ लिया कि हिंदी की उत्पति कहां से हुई है तो संस्क्रिस से हुई है परिक्षादी हो तो आज से यह हम लोग कभी नहीं भूलेंगे जो हिंदी शब्द कहां से लिया गया तो यह फार्शी शब्द होता है और हिंदी की उत्पति कहां से हुई है संस्क्रिस से करोना खाना हर एक चीज जो हिंदी में कहते है ना देखना पढ़ना ये सब क्रिया है हिंदी में क्या है क्रिया लेकिन जैसे ही आप संस्कृत में आएंगे उसको क्या कहते हैं धातु कहते हैं तो हिंदी के जो जाना खाना पीना ये क्रिया के मूल रूप को ही क्या कहा जाता ह अधात्मानकाल का रूप होता है घच्छती बीद यह एक बचन की बात घ्र पिर उसके बाद अधानल रोज़े अब यहां पर देखो जब इसका हम लोग लिडल्र है कि भाविश्यकाल कि इसका रूप देखिये यहां पे मूल अधातु क्या है मूलधात के वरड कौन काँसे है मूल अधातु के वरड कौन decision काउए गाय और माight बात को समझा करिएगा मूल अधातु का वरड गम के मूल अधातु का मनें कैसे मिलके बन जबर और मैंसंइल जो रूप चलता इक्षल यांपे लोग दफीशत गच्छत गच्छत गच्छ ने लेकिन जैसे ही वार्तमान काल में जाएंगे तो यहांपे परिवर्तन हो जाता है इसका आजाता है घमिश्य तोटा सा देखिये तो देख लीजिए गाप आपने मूल वर्ड पर नहीं हो मूल वर्ड कौन है गम के घंञ मिल रहा है लेकिन यहां मिल रहा है मत नहीं मिल इसी को अनित धातु कहते हैं कौन धातु कहते हैं और नहीं दोने मिल राते हैं इसको वागर चलके बताएंगे कोई बात नहीं है अभी जो सेट धातु होती हैं जो अनिट धातु हैं जब हम लोग प्रत्य पढ़ेंगे नहीं बहुत बड़ा उपियोग होता है इनका समझ रही कि नहीं तो इनका रूप अलग चल जाता क्योंकि इनका वर्तमान काल का रूप और भवी से काल का रूप अपने दोनों मूल वरणों पर ही होते हैं इसका मूल धातु का वरण काउन काउन से हैं पर ठाए तो आज तो पहला दिन है तो देखते हैं अब स्टार्ट कर हाँ यह उपर स्टोड़ी उठाया जाता है कि एकदम नीचे सुठाएं भई यह आप लोगों एकदम सीटेट है कब परिक्षा है तह बहुत समय है अच्छे से अगर आप लोग पढ़ेंगे तो फिर जिन्दिगी आप संस्कित पढ़ना नहीं पढ़ेगा गारंटी है मेरी अखो मजे लेकर के पढ़ेंगे अच्छे से पढ़ेंगे ठीक है तो आज हम लोग एकदम छोटी सरवनावाम सब्द से इस्टाट पहली बात तो यह जानू कि जो मनुस्य होता है मनुस्य को आप इस्त्री लिंग बना सकते हो संस्कृत में नपुन्सक लिंग भी बना सकते है और पुलिंग तो वह होता ही है लेकिन इस्त्री लिंग वाले शब्द को आप केवल इस्त्री लिंग ही वना सकती है उसके साथ कोई छिड़ खानी नहीं कर सकती है हमको आप तीनों लिंगुन परिवर्वार्ति कर सकती है कैसे अब इसके साथ मेरा नाम भी जान लिजिए संजीव ठीक है अब संजीव प्रतिपदिकार्थ वचन मात्र एक आप लोगोंने विभक्ति जब पढ़ा होगा ति एक सूत्र होता है प्रथमा विभक्त का प्रतिपदिकार्थ दिखा होता है कि नहीं प्रति पदिकार्थ, वचन, मात्र, वचन, लिंग, परिमाड, इतने चीजों की जानकारी कौन देता है? प्रतमा विभक्ति देती है अब थोड़ा सा यह चीज़ जानते चलों प्रति पदिकार्थ इसका प्रति पहली बात तो जानलों प्रतिका आर्थ क्या होता है प्रतिका आर्थ होता है की ओर और एक चीज़ जानों हिंदी का जो भी शब्द होता है वो जिस अर्थ के लिए प्रयोग किया जाता है उसी अर्थ को धारण करता है ये बहुत जरूरी बात है कि जैसे अगर आपने एक अर्थ जान लिया कि इसका यही होता है तो जब वो किसी दूसरी वाक्य में प्रयोग किया जाता है उसका अर्थ चेंज हो जाता है जैसे बिल्ली ने रास्ता काट लिया, काट दिया, बिल्ली ने उसने मेरा बेतन काट दिया, अब देखो, काट दिया, उधर बिल्ली से क्या सम्मान्द है, मतलब बिल्ली ने रास्ता काटा, इधर बेतन काट लिया, पैसवाई काट लिया मेरा, बेतन नहीं दिया, भाई महिन और हिंदी का जो और हिंदी के एक एक शब्दों का अर्थ बहुत बड़ा होता है हर कोई ज्याता नहीं होता है पहली बात लेकिन जिस अर्थ के लिए प्रियोग किया जाद है तो उसको संब अब यह कह रहे हैं कि प्रतिपदिक प्रतिपदिक का मतलब ही होता है किसी भी शब कि हिंदी में हिंदी में ना संस्कृत में है नहीं है संजीव का मतलब यह संजीव है भाई एक नाम है लेकिन संजीव को जैसे ही संस्कृत में आपको ले जाना होगा और संस्कृत में जाएंगे तो आपको क्या लगा देना होगा विशर्ग लगा देना होगा अब हो गया बालक का माने के बालक एक बालक नहीं तो यहां संजीव कितने हैं एक संजीव है तो देखिए इस संजीव इस बालक का अर्थ बताने के लिए हमने किसका प्रयोग किया है बिशर्ग का और बिशर्ग हमेशा प्रथमाभिवक्त में जैसे ही रूप स्टार्ट किया जाता है तो उनका जो नाम होता है, हमेशा संस्कृत का एक बचन ही होता है उसमें आपने अगर बिशर्ग लगा दिया, तो एक प्रतमा विभक्त का बहुबचन हो जाती है जैसे हमने यहाँ पे लिख दिया, मालोक जैसे बाल, बालिका ही ले लिया अब देखिए संजीव को संस्कृत में बनाने के लिए क्या चीज़ पर यो किया, बिशर्ग लेकिन इसको संस्कृत में बनाने के लिए अपने आप में ही संस्कृत में है अगर सोचों कि पुलिंग की तरह भाई है लियो अब हो गया संस्क्रिदम नहीं अब ये बहुत सारी बालिका हो गई बालिका बालिके बालिका साथे ता तो कहने का मतलब यह कि यह बहुत सारी बालिका यह अकेली बालिका नहो करके कितनी है बहुत सारी है लेकिन यहां पर संजीव के आगे जब बिसर गलगा दिया जाता है संजीव अकेला होता है अब देखिए संजीव को इस्तरी लिंग बना मने लिग दिया इसी में टाप प्रतीं जोड़ू और इसका क्या सेश रहता है यह बन जाएगा शंजीवा अब मैं किसमें हूं इस्त्री लिंग में और इस ही में आम जोड़ दो क्या बन जाएगा जन्जीब इस समाई काॉन से50 में न पुन्सक लिंग तो पुलिंग barking व आले सब्सक्राइब है ना सब को कुसुम होती है क्षोता है कुसुम जाता है जाती है देखिए लहो रहा है कि नहीं जब आप जैसे हमने कहा पापा होती है क्षोता है माता होती है खोता है पहिया होता है को होती है जो भोलो होता है कहते हैं कि नहीं नदी होती है को होता है देखो अब उस तरह से आ गया निमनलिखित में से पुलिंग और इस्तिरी लिंग सब्द है अब चाठो दे दिया उसी में हम लोग घूमते हैं घूमते हैं कि नहीं लेकि होता है को होती है क्या बोलते हैं होता है बोलते हैं तो देखा देखा पकड़ लिए कि नहीं उस तरीके से याद करें भगवान होता क्या है होता क्या है रहे होता होती लगाओ ना अब देखो संजीव होता है होती है नहीं होता है यहां लगाते हैं कि नहीं हम लोग नर्मल करते लेकिन समझते नहीं यह फाली थोड़ा साधिमांग लगा दो अपने आप आजाएगा है की नहीं फुस्तक होता है होती है सुज कोesh बोलो लो है पढली बात निमें दूरोरी लिंगों होता है इस्तोप करन दो से पहले सबसे बाद तो देखिए संस्कृत करने से पहले सब से पहलेए अप लोग इकारान्त सब woven के बारे में जानू कि होता क्या है समझ रहे कि नहीं अब हम लोग यहीं से स्टार्ट करते हैं क्योंकि एक दम अराम से चलिये लिखिए रिकारांत रिकारांत शब्दों का पहचान करना का तो सबसे पहले हीडिंग डालो कि अकारांत शब्द कि अकारांठ शब्त सब्दों की पहचान रहेगे तहसा कंसर kriter अकारांठ अकारांठ का मतलब यह होता है कि कि आती हो सब्द के लासट वाले वरंड पर अ बनाओ निए ऐसा साथ अप लोग बनादो इस के लास्ट में आता हो गिए धन्यवात जैसे संस्कृत पढ़ रहे हैं यहाँ पर लिख दिया क्या अब यह बालक है क्या है राम है मा में क्या है शिक्षक है यहाँ पर क्या है तो जिस भी जिस भी शब्द के लास्ट वाले वरंड में आता हुव या कारांत सब्द होता है तो एक चीज और समझ ना, कि जब आप यहां पर बताईए, बालक होता है कि होती है, तो यह अकारांत पुलिंग हो गया, क्या हो गया, अकारांत पुलिंग शब्द हो गया, समझ गया कि नहीं, यह क्या होगा, अकारांत पुलिंग शब्द हो गया, यह अब समझे कि नहीं, अ आकारांत इस्त्री लिंग शब्द बनाने बनाएं आप लोग एकाद बनाईए सोचके जिसमें आता हो और वो इस्त्री लिंग हो आप लोग भी सोचिए अपने मन में कि क्या हो सकता ऐसा कौन सा सब्द होगा कि जो अकारांत जो जिसके लास्ट में ऐसा सब्द हो आता हो और वो इस्त्री लिंग हो नहीं आ रहा है नहीं किसी का नाम बता दो आ हो गया जैसे आपने बोला बालीका बालीका यह क्या हो गया आकारांत इस्त्री लिंग सब्द हो गया रमा क्या हो गया आकारांत हो गया आकारांत इस्त्री लिंग सब्द हो गया सोच के बताओ आप लोग देखते हैं कि सोच लेते हैं कि नहीं एक तो घूम के पढ़ाने का आदा था यह एक जगा खड़ा रहना पड़ता है कि बताइए कि सोच के नाम बतादो हुआ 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 है क्या है यह कि इसमें क्या है कुसुम होता है को थी है हो गया आया कि नहीं भाई आया कि नहीं नाम है लोगा कि लिख लीजए लग बग पाँच अकारांत इस्तिरी लिख के लाएंगे आगे चलते हैं एक बताऊंगा और अब लिखके लाना है ठीक है लिखिए आकारांत पुलिंग शब्द अब बताइए ऐसा कोई शब्द बनाई है कि जिसके लास्ट में आ आता हो और वो पुलिंग हो धन्यवाद क्या है राजा यहाँ पर क्या है आ तो यह क्या हो गया आकारांत पुलिंग शब्द हो गया अब लिखिए आकारांत इस्तरी लिंग सब्देतों यह है और आप लोग लिखके लाएंगे अब चलते हैं इकारांत पकड़ना आ गया कि नहीं इकारांत उकारांत कैसे होता है अब इकारांत सब्द आप लोग बताओ इकारांत इकारांत कर दो कर दो कर दो कर दो बताईए उसके बाद एकारांत है ना ऐसा कोई शब्द बनाओ जिसके लास्टम पुलिंग होता हो और बड़ी के मात्रा हो बनाओ नहीं आ रहा है ना बहुत सारे शब्द है माली लिख दें चलो भाई माली होता है बना की नहीं उकारांत बताओ हाँ अच्छी यह बताईए चोटे उक मात्रा बड़े उक मात्रा कैसे लिखते यह बताईए पूरू से यह सही है यह सही है गुरू कौन साइए उपर वाला नीचे वाला अ है यह नहीं को बड़े कि रहा है डिवेरेंट है यह नहीं लिख दो तो सही है बात तो सही है लेकिन मैंने कहां लोग गुरू कहते हैं कि नहीं लेकिन सुद्ध गुरु कौन है जो सिक्षक होता है यह उपरवाला से इसमें यह भी गलत है यह उचारण है हम लोग क्या आच्छा यह बताईए छोटेव की मात्रा और बड़ेव की मात्रा में कोई फरक है नहीं है कुल इसे क्या कहेंगे कूल अब यहां पढ़िये हम बोलते क्या है पुरुस है यह पुरुस है यह पुरुस है पुरुस उचारनस्थान देखो तेख उचारनस्थान बहुत जैसे हम लिख दिया बख का उचारनस्थान वा का उचारनस्थान सर्थ ऀация बढ़े यह बहुत मायने रखता है किसी भी शब्द को लिखने के लिए जैसे हमने यहां पर लिख दिया कि वकरी वकरी अब देखिए बकरी बोलो और वकरी बोलो क्या फर्क दिख रहा है उचारण स्थान से कि अब तो दिख रहा है भाई यह बहुत दिख रहा है जब हम लोग बोल रहे हैं तो क्या दिक्कत आ रही है अब क्या ऐसा चीज़े कि आपका दोनों चीज मिलाया है और कोन ऐसा चीज़े बोलें बकरी बोलने के लिए दोनों होट को मिलाना पड़ता है बकरी अब बा को बिना होट मिलाया बोलो तो सबसे पहले देखिए जब कोई भी शब्द लिख बोला कोई बोले तो जब आप उस पे सुद्ध उचारण देखिए किसी भी शब्द का जब भी उचारण पर कि जब आप वह सुद्ध देखिए कोई भी चीज अच्छा तब लगता है जब वह साफ और शुंदर हो ना तो कोई भी चीज जब आप जिन अस्थानों से बोला जाता है उन अस्थानों पाप उसको अटाइच करें पहली बात उचारण अस्थान आपको पता होना चाहिए और किन अस्थानों से बोला जाता है उस अस्थान के बारे में जानकारी रहेगी तो आप इसको जब बोला जाएगा लिखो बकरी तो आप बकरी अच्छे से लिख लोगे अगर नहीं उचारण अस्थान पता है तो नहीं लिख पाओगे अब यहां पर आते हैं यह भाई सा सुनों अगर हम कहीं मिल जाएंगे तोड़ा सा सीटी मारना मुझे देख करके ज्यादा नहीं मारना यह करण है जितना तुम्हारें दम हो जेतना तुम्हारें दम हो देख सीपी मारो हम थाम लेंगे बोलें शर्ड समझ रहा है कि नहीं अब देखिए इन तीनों का कैसे थोड़ा सा समझीए गाज जैसे हमने लिग दिया सीताराम सीटाराम और फिर क्या है कि उच्चारन यह कहते हैं कि मुझे सीटी नहीं मारना देखके सीधे बोल देना भाई यह करें मुझे देखना तो थोड़ा सा सीटी मारना यह बोलें जितना तुम्हारे में दम है ऐसे बोलो हां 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 यह बोलने सीताराम सीटाराम सीटाराम से देखिए कोई दिकत हो रही है यह आई यह करें सीटाराम मतलब की रुकना पड़ जाएगा आपको बिना सीटी मारे नहीं बोल सकते अब यह करें और शीत राम-शीत बतलब की, देखिए बोलने और उचारन स्थान से सुध कोन लग रहा है, कौन जो शब्द लिखा गया है, कोन ऐसा है, कि जो कहँ रहा है कि भईया आप मुझे आशानी से बोल सकते हैं, कौन वाला बोला है, उपर वाला, तो आप इस उचारन के स्थान से, प् आता है कि नहीं तो यह चीज समझना होगा आपको जब आप समझेंगे यही नियम होता है अब यह आप बोल दिया पकरी तो लिख दिया वकरी जो अभू आते नहीं है वकरी बकरी तो वह वाला हो गया तो अब देखिए यह उकारांत जैसे गुरू हो गये गुरू कैसे लिख दिया वदू इसकि लाष्ट में क्या है कि बढ़ा हुए तो उकरांद हो गया हमने लिख दिया प्त्री इसके लाष्ट में क्या है रिपि मात्र है की नहीं हमने कहां मात्री सब्सक्रांद घया उन्हんでक पहचान करिए अगर उन्होंने दिया कि Republican महावजह पूछा ये अकारांथ है इकारांथ उकारांथ इकारांथ कौन सा सब्द है तो कौन सा होगा अकारांथ हो गया कैसे पता जयामे क्या है अगर उन्होंने कहा पानी इकारांथ हो जाएगा देखिए अब जैसे हमने इका नहीं बताए जैसे यहां पर लिख दिया किताब और यहां पर लिख दिया देखिए उचारांथ की द्रिष्ट से इन सब लोगों का उचारांथ अलग अलग होता है यह कीताब है यह धीरज है यह कीरन है अगर इसी को यहां पर ऐसे लिख दो तो यह क्या हो जाएगी कीरन अच्छा लग रहा है बोलने में कीरन जो चीज जब आप सुद्ध लिखेंगे तभी आपको पता चलेगा अब किताब को कीताब जो नियम कहता है उसी नियम यही है देखिए सबसे पहले तो देवनागरी लीप का ग्यान किस लिए मांगा जाता है आप कोई भी उसकी बोलने की streaming कैसे होनी चाहिए और किस तरीके से बोलाजाता है और कैसे बोला एप भी यह चीज का ज्ड़ाण रहेगा कभी आप सुध रूपसे उसको लिख सकते हैं कभी भी खलती नहीं होगी समझ में अया shows क्या होता है रिकारांत क्या होता है रिकारांत अगर उन्होंने दे दिया कि जैसे यहां पे पुछा अब यह करांत except का उनसा शब Means क्या बता हो जाएगा कैसे हो जाएगा क्योंकि रह पे किसकी मात्रा है बड़ी की मात्रा तो ये एकारांत सब्द हो गया लेकिन महस्वरी होता है को होती है महस्वरी होती है को होता है होती है तो ये एकारांत क्या हो गया इस्त्री लिंग शब्द हो गया आगर उन्हों ने माहेश्वर हार is ओपोलिंग हो गया कैसे भी करके अगर उन्हों फृतने चेलि कर दिया और पित्त्री ऊंचान निम् रिकारांट क्या होगा क्योंकि तव पेारांफ कि मात्रह री कि मात्रह आप यह बताई है और होती है होता है तो पिता ये पिता जो सब्द है इस समय ये रिकारान तो पुलिंग शब्द है तो ये चीज आ गया कभी भी अगर पूछा जाएगा तो कुछ कोई दिकत नहीं अब चलते हैं आउर आगे तो इक अरा अचा ये इसमें सब्दों का भी है ना कि आस पास के वस्तूओं का ये सब का नाम ओम भी है है कि है कि नहीं कुछ पूछ लें नाम आता है कि नहीं आप लोग क्या आप भी डियलर के छात रहें आप लोगों कुछ न पर समिश्टर में था ना कि पूछें कि क्या हो रहा है वो भूड रही है कि अगर सर पूछ लेंगे तो कहीं दिक्कत नहीं हो जाए चलिए बताइए लोमसिका माने लोमसिका लोमडी ग्रीगोदिका घर में जो उपर रहती है और दुरदुरह माने मेधक सर्मा माने सर्मा सुनी कुटिया कुकुरह माने ये तो सबको पता होगा क्योंकि ये आम बात है न अब वो भी तो है सर्मा सुनी दो नाम है कुटिया का क्या नाम है ये का नाम सर्म दूनों नाम है सर्मा को या तो सुनी को हो दोनों का मतलब क्या होता है मतलब सर्मा के सुनिये तो वो कह रहें गाली दे रहें को तुम कुटिया हो सर्मा सुनी आगे चलें कर्पू अच्छा यह खर्जूरा माने है खर्जूरा है और सस्कह माने तो खर्जूरा माने खजूर पता नहीं है द्राक्षा माने है जल्दी बोलो जल्दी बोलो पक्का लाक करें अगर आमने का चुद्र द्राक्षा माने हां अब क्या हो जाएगा किस्मिस हो जाएगा अब समाज में आया अच्छा जैसे हमने अगर पूछ लिए यह बताओ प्लांडु माने हां प्लांडु माने हिंडीरा माने है अरे वा टोमाइटो माने अच्छा यह बताओ गंत्री माने द्वी चक्रिका माने है और फोर चक्रिका जले आना है जले आना है ना होगा अब वायु यानम माने है वायु यानम हवाई जहाज हेलिकाप्टर अब जले आना है जले आना है जले आना है जले आना भाई समझ गे अगंत्री माने काउं सी बताओ बैल गाड़ी होती है द्वी चक्रिका माने त्री चक्रिका माने टेम्पो लाना सुने हो गी नहीं टेम्पो वाला तो आप लोगों को पांच पांच हम लिखाते जाएंगे ठीक है ये आप लोग याद भी करते रहिएगा अच्छा ये बताइए कपाला माने खोपड़ी और घ्राण माने पक्का हास्त माने पादा माने उदरा माने पेड़े बढ़े हैं आप लोग थोड़ा बहुत कि चलिए स्टार्ट करते हम लोग लिखिए शरो नाम सब दें कि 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 एक बचन माने अकेला दू बचन माने दो लोग अब बचन माने बहुत लोग यह तो पता होगा हिंदी में कितने बचन होते हैं कि सवस्कृत में अच्छा यह बता है यह पूरुस कितने होते हैं प्रत्थम यह इसी को क्या कहते हैं प्रत्थम पूरुस को एक और नाम से जाना जाता है आज के बाद पता हो गया हिंदूसरे नंबर पर क्या होता है होता है कि नहीं तीसरे नंबर पर क्या होता है अब देखिए सरो नाम सबसे पहला सरो नाम सब्द कौनसा होता है शह शह माने, तौ माने, बोलो जलियले, वह दोनों को वे दोनों, ते माने, ये बहु बचन है याद रखना, ते माने, वे सब ये, ये शिकन नमबर, ये थर्ड नमबर, फोर्थ नमबर पे आता है, तौ म, तौ म माने, यू आम माने, यू यम माने, अहम माने, आवाम माने, ये पता हो गया कि नहीं, सब को पता होगे एकसा माने, ये पुलिंग शब्द है, ये भी पुलिंग है, ये भी पुलिंग है, अहम माने मैं, थोड़ा समझे का सरवनाम जो शब्द होता है, इनका भी रूप चलता है, और सरवनाम सब्दों का नोट करके निखलो, सरवनाम सब्दों का रूप प्रत्मा से लेकर के सत्मी विभक्त तक होती है, हो गया? हो गया? अरे वो तो नोट मिटाये है, नोट, नोट माने? ये सबको पता है कि नहीं अभी तब? साम माने वार्ताओं माने, वेदोनोते माने, वेशप्तों माने, तुम यूवाम माने, यूवाम माने? अब देखो थोड़ा सा अनुबाद का नियम बता रहे हैं हम लोग, रूप आप लोग जानते हो धात रूप, धात रूप, हम लोग लेते हैं पठ धातुका, किसका लेते हैं? पठ धातुका, इसमें भी क्या-क्या होता है? इसके नीचे लिख रहे हैं तो एक बचन समझ रहें कि नहीं इसके नीचे लिखेंगे तो कौन सा बचन होगा और इसके नीचे इसमें कितने पूरुस होते हैं होता है कि नहीं फिर उसके बाद क्या होता है मध्यम पूरुष फिर उसके बाद उत्तम पूरुष ठीक है यहां पे रूप कैसे चलेगा बताईए आप लोग पठती पठता है यह तो यहां बीज में लिख दिया पठती पठता है पठंदी फिनागे पठसी पठत है पठत है फिर उसके बाद पठामी पठाव है पठाम है चार यह किस नमबर पे है पांच यह किस नमबर पे है शिक्स यह देवन यह एट यह यह इसका नमबर कितना है एक इसका दो इसका तीन यह चार पांच च्छ साथ आठ फिर इसका नौ अब थोड़ा सा आम लोग समझते हैं जैसे अगर हमने कह दिया यहां पर लिखा कुवह जाता है थोड़ा सा समझेगा वह लटलकार वर्तमानकाल का रूप है यह किसका है वर्तमानकाल का अब थोड़ा सा समझना होगा अगर उन्होंने पूछ लिया या सीटिट में या सरल चीज समझो सरल चीज उन्होंने कह दिया कि यह बताईए शह का वचन और पुरुष है सह शब्द का सह सरवनाम सब्द का पुरुष और वचन है उसमें चार विकल्ब बनाए सबसे पहला विकल्ब दिया कि एक बचन पुरुष सही है अगर उन्होंने पूछ लिया आवाम का पुरुष और वचन बताईए तो क्या होगा उत्तम पुरुष दो बचन हो जाएगा अगर उन्होंने पूछ लिया यूयम का पुरुष और वचन बताईए समझ में आया अगर उन्होंने कह दिया कि सरवनाम सब्द तौम का बहु बचन होगा अगर उन्होंने का आप पठत यह न धात रूप पठ धातु का मध्यम पुरुष दो बचन होगा अगर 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 हमने कहा है कि हम दोनों पढ़ते हैं और यह नहीं पठती हो जाएगा अगर हमने कहा कि हम दोनों पढ़ते हैं क्या होगा हम दोनों पढ़ते हैं आवाम पक्का सबको समझ में आ रहाएगी नहीं जिस नंबर का यह हमारा सरवनाम सब्द होगा जिस बचन और पुरुष का होगा उसी पूरुस और बचन की हमारी क्रिया हो जाएगी हमने कहा कि हम दोनों पढ़ते हैं हम दोनों कहा है या है किस नंबर का है आठवे नंबर का है तो हमारी क्रिया किस नंबर की होगी आठवे नंबर की हो गई समझे की नहीं अगर हमने कहा दिया कि हम सब पढ़ते हैं हम सब की बताइए मीनिंग क्या है वयम तो यहाँ पर हमने बयम तो लिख लिया अब बताइए बयम का बचन और ये बयम क्या है बहु बचन है लेकिन कौन से पुरुसका है उत्तम पुरुसका तो हमारी जो क्रिया होगी वो देखिए उत्तम पुरुस की कौन सी बचन की होगी बहु बचन की होगी इसके साथ क्या लग जाएगा पठाम है समझ गए कि नहीं अगर हमने कहा तुम सब जाते हो बताईए तुम सब पढ़ते हो पढ़ते हो बताईए जल्दी से यूयम पठत हो गया अई बाद समझ में यह हो गया अनुबाद इसका खतम हो गया अगर हमने कहा कि वे सब पढ़ते हैं वे सब पढ़ते हैं अब बताईए यह सा किस सरोनाम से इसका बहु बचन क्या है प्रथम पुरुष अन्य पुरुष का क्या है बहु बचन तो हमारी क्रिया का प्रथम पुरुष या अन्य पुरुष का काउंसा बहु बचन क्या है तो यहां पर क्या हो जाएगा ते पठनती हो गया यह तो तो फिर कल हम लोग स्टार्ट करते हैं और अगला करें